नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए गुड न्यूज है, मार्च से नब्बे हजार रुपये तक बढ़ेगी सैलरी, तो चेक कर लीजिए कैलकुलेशन। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी है, मार्च में होली के आसपास उनकी सैलरी में बड़ा इजाफा होगा। इसका फायदा एक करोड़ से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों को मिलेगा। सरकार मार्च महीने में केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी का ऐलान कर सकती है। यह ऐलान जनवरी 2022 के लिए होगा। हाल ही में दिसंबर 2021 से जारी ए आई सी पी आई आंकड़ों में के बाद यह तय हो गया है कि तीन प्रतिशत डी ए बढ़ेगा। अभी कर्मचारियों का इकतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिल रहा है, आने वाले दिनों में ये चौंतीस प्रतिशत होगा। लेबर मिनिस्ट्री के मुताबिक दिसंबर 2021 में all India consumer price index for industrial worker में बढ़ोतरी हुई है और इसे यह बढ़कर एक सौ पच्चीस दशमलव चार पर पहुंच चुका है, जिससे कर्मचारियों का डीए इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत होना तय माना जा रहा है, जिसका सीधा असर और फायदा कर्मचारियों को होली के आसपास देखने को मिलेगा। दोस्तों जेसीएम सेक्रेटरी शिव गोपाल शर्मा के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों को महंगाई भत्ते के अनुपात में पैसा मिलना चाहिए। सरकार ने अभी तक एरियर को लेकर स्थिति साफ नहीं की है। ऐसे में तीन प्रतिशत डीए का ऐलान होता है तो निश्चित तौर पर यह राहत की खबर होगी। अगर किसी कर्मचारी की बेसिक सैलरी तीस हजार रुपये महीना है तो उसकी तनख्वाह नौ सौ रुपये महीना बढ़ेगी। सालाना आधार पर अगर देखते हैं तो सीधे ग्रास सैलरी में दस हजार आठ सौ रुपये की बढ़ोतरी होगी। कैबिनेट सचिव स्तर के अफसरों की सैलरी पचहत्तर सौ रुपये महीना बढ़ेगी। मतलब सबसे ज़्यादा ढाई लाख रुपये महीना बेसिक सैलरी होती है तो उसका सालाना आधार पर नब्बे हजार रुपये का फायदा होगा। दोस्तों महंगाई भत्ता एक ऐसा पैसा है जो कि सरकारी कर्मचारियों को उनके रहन सहन के स्तर को बेहतर बनाने के लिए दिया जाता है। यह पैसा इसलिए दिया जाता है ताकि महंगाई भत्ते के बाद कर्मचारियों के रहन सहन के स्तर में कोई फर्क ना पड़े। यह पैसा सरकारी कर्मचारी के पब्लिक सेक्टर के कर्मचारी और पेंशन धारकों को दिया जाता है, जिसकी राहत दूसरे विश्व युद्ध के दौरान हुई थी। उस वक्त सिपाहियों को खाने और दूसरी सुविधाओं के लिए तनख्वाह से अलग यह पैसा दिया जाता था। उस वक्त उन्हें खाद्य महंगाई भत्ता या डियरनेस फ़ूड अलाउंस कहते थे। भारत में मुंबई से उन्नीस सौ बहत्तर में सबसे पहले महँगाई भत्ते की शुरुआत हुई। इसके बाद केंद्र सरकार सभी सरकारी कर्मचारी को महँगाई भत्ता दिया जाने लगा। दोस्तों, डीए कर्मचारी के रहन सहन के स्तर को बेहतर बनाता है और यह भत्ता सरकारी कर्मचारी, पब्लिक सेक्टर के कर्मचारी और पेंशन धारकों को दिया जाता है। आमतौर पर हर छः महीने जनवरी और जुलाई में डीए में बदलाव किया जाता है। महँगाई भत्ता कर्मचारी के वेतन के आधार पर दिया जाता है। सरकारी, अर्ध सरकारी और ग्रामीण इलाकों में नौकरी करने वाले कर्मचारियों के लिए महँगाई भत्ता अलग अलग होता है। डियरनेस अलाउंस की गणना मूल सैलरी पर होती है और महँगाई भत्ते की गणना के लिए एक फॉर्मूला तय होता है जो कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक या फिर आप कह सकते हो कि सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से तय होता है। महँगाई भत्ते का प्रतिशत बराबर है पिछले 12 महीने का सीपीआई का औसत माइनस एक सौ पंद्रह दशमलव सात छः। अब जितना आएगा उसे एक सौ पंद्रह दशमलव सात छः से गुना किया जाता है, जो अंक आएगा उसे सौ से गुना कर दिया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।